बिहार में जिस तरह से ये पूरे देश में, हम बिहार की बात ही करें, जिस तरह से आए दिन घटनाएं घट रही हैं, कहाँ कौन सी महिलाएं सुरक्षित?
जो हमारे हक और सम्मान के लिए लड़ेंगे, बात को दबाएंगे नहीं, हम उनके साथ रहेंगे।
हम कोई के नहीं मानते हैं, नेता विधायक तो चोरी करवा रहा है।
यदि सरकार अत्याचार खत्म कर दी रहती तो आज हम लोग रोड पर इतनी भारी संख्या में महिलाएं एकत्रित होके हम लोग अत्याचार के विरोध में प्रदर्शन नहीं करते हुए रहते।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines India और आज महिलाएं सड़क पर हैं। महिलाओं के नाम पर वोट मांगा जाता है। पूरे देश में महिलाओं को लेकर के वोट मांगने की प्रक्रिया अभी चालू है। 2019 का चुनाव भी पास में है और महिलाओं को लगातार हिंसा बढ़ रहे को लेकर के आज महिला सड़क पर और उनसे बात करेंगे कि क्या कुछ हिंसाओं का सामना करना पड़ रहा है और साथ ही आगामी चुनाव पर वो किस सरकार के साथ जाना चाहेंगी।
आज का मुद्दा यही रहा कि इधर हाल में कम से कम दो महीना से महिलाएं एवं लड़कियों के बीच इतना ज़्यादा यौन शोषण हो रहा है, बलात्कार का केसेस है, उसके खिलाफ हम लोग सड़क पर उतरे हैं।
सरकार ने कहा था कि अब अत्याचार नहीं होगा महिलाओं पे, क्या लग रहा है कि अत्याचार कम हुआ है या फिर अब आप चुनाव करेंगे दूसरा?
नहीं, चुनाव तो होने को है, चुनाव जब होंगे तो हम लोग तय कर सकेंगे किस
किसके किसके साथ जाना होगा? एक मन बना लिया होगा कि गठबंधन के साथ रहिएगा या फिर आपको भाजपा के साथ?
नहीं नहीं, वैसा नहीं है। जो हम लोग के खिलाफ मतलब वो जो हम लोग अपना हक मांग रहे हैं उसके जो सपोर्ट करे, बस हम लोग का यही मांग है उन लोगों से।
पिछला चार साल था मोदी सरकार का, कैसा रहा? महिला को कितना फायदा मिला?
मिला है, बट वो मुझे नहीं लग रहा है अभी और बहुत चीज़ें बाकी हैं।
आपको क्या लग रहा है कि जो अत्याचार कहा जा रहा था कि अत्याचार कम हो जाएगा, अत्याचार कम हुआ है मोदी सरकार में?
कहाँ मोदी सरकार में अत्याचार कम हुआ है, अब आओ ना तो बढ़ते जा रहा है।
जो भी हो किसी के साथ नहीं रहेंगे। महिलाएं जो को का जो इज्जत और सम्मान देगा, महिलाएं उसके साथ रहेंगे।
एक मन बनाया हुआ कि जो वादा किया था नरेंद्र मोदी जी ने, तो वादा को पूरा किया आपके?
नहीं, मैंने तो नहीं देखा कि वादा पूरा हुआ। जो हमारे हक और सम्मान के लिए लड़ेंगे, बात को दबाएंगे नहीं, हम उनके साथ रहेंगे।
ये बच्ची से लेकर के महिला, महिला तो क्या एक छोटी बच्ची को भी ये करना पड़ रहा है। छोटे छह साल के बच्चियों के साथ बलात्कार, वो बच्ची ने क्या गलत किया है? कौन सा गलत कपड़ा पहना है? स्कूल जाती है उनके साथ छेड़खानी, ऑटो में जा रहे हैं वहाँ पे छेड़खानी, हर जगह छेड़खानी। शाम को जाओ, रात पे जाओ, किसी भी समय जो है वो सुरक्षित नहीं।
बताइए कि नरेंद्र मोदी जो कहे थे कि चार साल हमको पाँच साल दीजिए, हम देखिए आपके कम कर देंगे अत्याचार, तो कम अत्याचार हुआ है महिलाओं पर?
नहीं, कुछ नहीं, हम कोई के नहीं मानते हैं। नेता विधायक तो चोरी करवा रहा है, डकैती करवा रहा है, सब कुछ करवा रहा है, बैंक लुट लुटवा रहा है, उसी सब लुटवाता है।
महिलाओं को प्रोटेक्शन देने में मोदी मतलब विफल हो चुके हैं।
अब मोदी के हम नहीं जाने कि मोदी कहाँ है, राहुल कहाँ है और नीतीशवा कहाँ है और वो कहाँ है।
तो क्या अभी जो आगा
सब तो रोड पर औरत रोड पर धरना दे रही है।
जो वादा किया गया था कि अब महिलाएं सुरक्षित रहेंगी और आज महिलाएं सड़क पर हैं, तो सुरक्षा का जो मामला था नरेंद्र मोदी का फेल हो गया।
बिल्कुल, आप खुद भी देख लीजिए बिहार में जिस तरह से ये पूरे देश में, हम बिहार की बात ही करें, जिस तरह से आए दिन घटनाएं घट रही हैं, कहाँ कौन सी महिलाएं सुरक्षित हैं? महिलाएं सुरक्षित हैं क्या? ये सवाल तो हम ही आपसे कर रहे हैं। अगर सुरक्षित होती तो हम सबको इतनी भारी संख्या में आज रोड पर उतरने का जरूरत था? कोई ज़रूरत नहीं था। हम सब चैन से सुरक्षा के साथ अपने अपने घरों में होते।
सुरक्षा का वादा उन्होंने भी किया था, अभी फिर आगामी चुनाव में वादा करेंगे, तो किसके साथ महिलाएं जाना चाहेंगे? बस यही सवाल।
देखिए, किसके साथ का बात नहीं है, हम बस अपनी सुरक्षा का बात सोचते हैं। अगर नरेंद्र मोदी इस बीच हम लोगों को सुरक्षा, और यहाँ पे तो नीतीश कुमार है ना, अगर हमें यहाँ पे सुरक्षा पूरी तरह से मिलती तो हम रोड पे क्यों उतरते?
जब देश में केंद्र में सरकार बनी तो उन्होंने कहा था कि बहुत हुआ नारियों पे अत्याचार, अब की बार मोदी सरकार, तो अत्याचार खत्म करने के लिए सरकार आई थी, तो सरकार ने अत्याचार खत्म नहीं किया।
यदि सरकार अत्याचार खत्म कर दी रहती तो आज हम लोग रोड पर इतनी भारी संख्या में महिलाएं एकत्रित होके हम लोग अत्याचार के विरोध में प्रदर्शन नहीं करते हुए, जो हम लोग के साथ रहेंगे उनको रोल मॉडल बनाएंगे।
नारा तो सब देंगे, विश्वास किस पे होगा? जो चार साल पहले, पाँच साल पहले नरेंद्र मोदी ने दिया था नारा, उसी के साथ या फिर किसी नई सरकार?
बिस नए कोई कोई और विकल्प चुनेंगे जो नए सरकार ही आए, क्योंकि अब तो हम लोग देख चुके हैं इतने साल से और बढ़ती घटनाएं हो रही है, उस पर रोक नहीं लग रही है, तो हम लोग नए विकल्प ढूंढेंगे जो हमारे सुरक्षा की गारंटी ले और सुरक्षा दे।
तो देखा आपने किस तरीके से महिलाओं ने आक्रोश जताया। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी के चार साल पूरे तो हो गए, जो वादा उन्होंने किया था बहुत हुआ नारियों पे वार, अब की बार मोदी सरकार, मगर अत्याचार अब भी बंद नहीं हो रहा, जिसको लेकर काफी नाराज है महिलाएं और आज सड़क पर उतर चुकी हैं।
इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगो पे और सब्सक्राइब कीजिए Headlines India.